हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टार्ट विद प्राउड के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म में। इस वीडियो में हम करंट अफेयर्स और बेसिक सब्जेक्ट्स के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ताकि आपकी करंट अफेयर्स में भी पकड़ बनी रहे और बेसिक सब्जेक्ट्स के क्वेश्चनों की भी लगातार प्रैक्टिस होती रहे। आज है 19 जुलाई, तो आइए आज के टॉपिक के बारे में देख लेते हैं। आज के इस वीडियो में हम मेडिकैब आईआईटी मद्रास से इसका क्या कनेक्शन है को देखेंगे, प्रसाद स्कीम को देखेंगे और इसके तहत चिन्हित किए गए भारत सरकार के द्वारा 12 स्थलों के बारे में भी देखेंगे, T I F A C टिफैक के बारे में देखेंगे और उसको रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार से सम्मानित किया गया है इसको देखेंगे, इस संस्था को देखेंगे, टाइगर ऑर्चिड के बारे में भी जानेंगे और ग्राउंड ऑर्चिड के बारे में भी जानेंगे, इनका आई यू सी एन स्टेटस क्या है और साइट्स का स्टेटस क्या है, हाल ही में यह क्यों चर्चा में है और 2019 और 20 में महत्वपूर्ण रहे कुछ जी I tag के बारे में भी जानेंगे और एक लिस्ट भी सामने होगी और यह भी जानेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर और राष्ट्रीय स्तर में कौन इसको रेगुलेट करता है। आत्मनिर्भर भारत से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण खबरें को जानेंगे क्योंकि अभी हाल ही में कुछ पोर्टलों को भारत सरकार के द्वारा या या कुछ संस्थाओं के द्वारा जारी किया गया है। और आज के बेसिक सब्जेक्ट्स के क्वेश्चन में हम इतिहास के क्वेश्चनों को उठाएंगे और सातवाहन साम्राज्य के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी और कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों को डिस्कस करेंगे। तो आइए आज की शुरुआत करते हैं मेडिकैब से। हाल ही में चर्चा में इसलिए आया क्योंकि आईआईटी मद्रास <clears throat> में स्टार्टअप के थ्रू एक पोर्टेबल अस्पताल को इंट्रोड्यूस किया गया। आइए इसके बारे में देख लेते हैं। इसे मेडिकैब नाम दिया गया है। यह एक पोर्टेबल अस्पताल है। पोर्टेबल मीन्स एक स्थान से दूसरे स्थान जाने वाला। इसका उपयोग दूरस्थ स्थानों में कोविड नाइन्टीन के रोगियों को रोगियों का इलाज करने के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। इसकी सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि मेडिकैब अर्थात मॉड्यूलर एक बॉक्स के समान संरचना, इसमें केवल चार लोगों के द्वारा ही दो घंटे के भीतर कहीं भी पहुंचा जा सकता है और रोगी को इलाज दिया जा सकता है। आइए नेक्स्ट करंट अफेयर्स के बारे में देखते हैं। Next current affairs Prasad scheme से संबंधित है। प्रसाद स्कीम यह चर्चा में इसलिए आया क्योंकि हाल ही में गुजरात के सोमनाथ मंदिर में तीर्थ यात्रा सुविधाओं के लिए इसी स्कीम का प्रयोग किया गया। आइए इस, इस स्कीम के बारे में कुछ बेसिक जानकारी भी जान लेते हैं ताकि करंट के अलावा बेसिक से क्वेश्चन आ जाए तो आपका गलत ना हो।
Name of the scheme Prasad scheme. इसका फुल फॉर्म भी देख लेते हैं, pilgrimage rejuvenation and spirituality augmentation drive. इसको लॉन्च 2015 में किया गया था। किसके द्वारा किया गया था ये क्वेश्चन अलग से पूछा जा सकता है। इसको मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म यानी कि पर्यटन मंत्रालय के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। इसके उद्देश्यों के बारे में जान लेते हैं। इसके उद्देश्य यह हैं कि धार्मिक अनुभव प्रदान करने के लिए प्राथमिकता और योजनाबद्ध और स्थायी तरीके से तीर्थ स्थलों के एकीकृत विकास को बढ़ावा देना है और मानव संसाधन योजना के तहत चिन्हित कुछ महत्वपूर्ण स्थलों यानी कि धार्मिक स्थलों के विकास और सौंदर्यीकरण को भी बढ़ावा देना है। इससे ओवरऑल कला और संस्कृति को भी बढ़ावा मिलेगा तथा विश्व स्तर पर भारत का पर्यटन क्षेत्र मजबूत होकर उभरेगा। इसमें हमें परिवहन, रेल, रोड और हवाई मार्ग के द्वारा पहुंच को सुनिश्चित करना है। साथ ही एटीएम और बैंक आदि स्थापित इन क्षेत्रों में करना है। आइए अब जान लेते हैं कि कौन-कौन से प्रमुख शहर हैं जो प्रसाद स्कीम में शामिल किए गए हैं। इन शहरों के चयन की कसौटी वास्तव में यह थी कि उनकी समृद्ध विरासत कितनी है और उनका सांस्कृतिक इतिहास कैसा रहा है, वह कितने पुराने हैं और उनका क्षेत्रीय स्तर पर क्या महत्व है। इस योजना के तहत पहले पहचाने गए बारह शहर निम्न प्रकार हैं। आप इसको इस मैप के द्वारा भी देख सकते हैं, जैसे कि अमृतसर, केदारनाथ, मथुरा, अजमेर, बनारस, गया यानी कि पटना बिहार में, कामाख्या असम, अमरावती आंध्र प्रदेश, कांचीपुरम तमिलनाडु और वेलंकनी भी तमिलनाडु। ये इन बारह स्थलों की लिस्ट दी गई है, आप इसको पॉज करके देख सकते हैं। अब इसका एक महत्वपूर्ण बिंदु और हम जान लेते हैं कि आखिर इसको फंड कौन करेगा। वास्तव में इसको फंड हंड्रेड परसेंट केंद्र सरकार करेगी और अगर ज़रूरत पड़ी तो ट्रिपल पी के माध्यम से बढ़ावा दिया जाएगा। आइए नेक्स्ट करंट अफेयर्स को डिस्कस कर लेते हैं। Next current affairs T I F A C संस्थान से संबंधित यानी कि प्रौद्योगिकी सूचना पूर्वानुमान और मूल्यांकन परिषद हाल ही में समाचारों में रहा के संदर्भ में सही कथन का चुनाव कीजिए। ऑप्शन एक, ट्रैफिक सॉरी टिफैक मानव संसाधन मंत्रालय के तहत स्थापित एक स्वायत्त संस्थान है। सेकंड ऑप्शन, इस संस्थान की स्थापना प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा के नेतृत्व में की गई थी।
तो इसको सॉल्व करने का तरीका यही है, सबसे पहले आप देख लो कि सही कथन पूछा गया है कि गलत पूछा गया। अब सही पूछा गया है तो प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में की गई थी, क्या ये सही है? नहीं, ये सही नहीं है, क्योंकि इसकी स्थापना 1988 में की गई थी, तो इस हिसाब से तो ये गलत हो जाएगा। अगर दूसरा हम काट देते हैं, पहला ऑप्शन कट जाता है, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक से कुछ ऑप्शन गलत लिख गए, यहाँ पर होगा ना तो एक और ना ही दो, तो सेकंड गलत है, तो सेकंड के हिसाब से ये दोनों कट गए। अब बचा एक, क्या ये मानव संसाधन मंत्रालय के तहत स्थापित किया गया है? तो आप अगर थोड़ा गौर से सोचेंगे तो आपको यहाँ पे प्रौद्योगिकी दिखेगा। अब प्रौद्योगिकी है मतलब टेक्नोलॉजी, तो टेक्नोलॉजी और मानव संसाधन विकास मंत्रालय, इसमें तो कोई तारतम्यता दिखती नहीं है, तो हम इसको भी काट सकते हैं। तो ये भी कट गया। अब बचा कौन सा? ना तो एक और ना ही दो। आइए इसके एक्सप्लेनेशन को भी देख लेते हैं। इसका full form technology information forecasting and assessment council है। यह विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के तहत एक स्वायत्त संस्थान है। इसकी स्थापना जैसे कि हमने डिस्कस किया था 1988 में हुई थी। इसका कार्य यह है कि प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में प्रगति कर को देखना, उसका आकलन करना, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को देखना और राष्ट्रीय महत्व के चुनिंदा क्षेत्रों में नवाचार को बढ़ावा देना है। टिफैक को इसकी बौद्धिक संपदा अधिकार यानी कि आईपीआर पर प्रशिक्षण योजना, इसकी एक बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है किरण आईपीआर, ये आप अलग से याद रखना, किरण आईपीआर के लिए इसे रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार या इसी को हम नारी शक्ति पुरस्कार भी कहते हैं, से सम्मानित किया गया था 2015 में। और ये टिफैक का लोगो है। तो आइए नेक्स्ट, नेक्स्ट करंट अफेयर्स को देख लेते हैं। नेक्स्ट करंट अफेयर्स संबंधित है फूलों की कुछ दुर्लभ प्रजातियों से। हाल ही में कुछ फूलों की खोज हुई है जो कि दुर्लभ हैं, जैसे कि टाइगर ऑर्किड। टाइगर ऑर्किड, इसका वैज्ञानिक नाम ग्रामाटोफाइलम स्पेसिओसम है। इसकी बनावट के बारे में जान लेते हैं तो यह वास्तव में काफ़ी बड़े होते हैं और चमकीले भी होते हैं और इनका रंग बाघों की त्वचा की खाल जैसा प्रतीत होता है। इसी कारण से इसको क्या कहते हैं, टाइगर ऑर्किड। इसके कुछ अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं को भी जान लेते हैं। यह दो वर्ष में एक बार खिलने वाला पौधा है, मतलब कि दो वर्ष में एक बार खिलता है।
दो वर्ष में खिलता है। यह भारत की मूल प्रजाति नहीं है। अगर अब आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि यह भारत की स्थानिक और मूल प्रजाति है तो नहीं, ये गलत हो जाएगा, फिर आपको असत्य चूज करना पड़ेगा। यह साउथ एशिया की स्थानिक प्रजाति है, केवल भारत को छोड़कर। तो आप, आप ये पॉइंट याद रखना। विशाल आकार और लगभग पौधे के दो टनीय वजन, इसके पौधे का कम से कम दो टन के आसपास वजन होता है, इसी कारण से इसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया। ये आप इसकी फ़ोटो देख सकते हैं। ये देखो, मतलब कि बाघ की त्वचा की खाल जैसा ये प्रतीत हो रहा है। तो आइए नेक्स्ट करंट अफेयर्स को देख लेते हैं। नेक्स्ट करंट अफेयर्स भी एक ऑर्किड के बारे में ही है, जो कि फूल की एक दुर्लभ प्रजाति है। इसको कहते हैं ग्राउंड ऑर्किड। अभी हाल ही में ये चर्चा में इसलिए आया क्योंकि ये दुधवा नेशनल पार्क जो यूपी में है, वहाँ के वन विशेषज्ञों ने इसकी खोज पूरे 118 साल के बाद दोबारा से की, दोबारा से की। इंग्लैंड में <clears throat> क्यू हार्बेरियम के रिकॉर्ड के अनुसार भारत में आखिरी बार इसे 1902 में पीलीभीत में दे, देखा गया था। अब इसके कुछ अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं को देख लेते हैं कि इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है। आईयूसीएन ने रेड लिस्ट में इसे किस श्रेणी में रखा है, तो इसको क्रिटिकली इंडेंजर्ड की श्रेणी में रखा गया है। साइट्स का स्टेटस इसका क्या है, साइट को साइट्स की सूची में से टीयर टू में रखा गया है। इस सूची में रखने का मतलब है कि इसके व्यापार को निषिद्ध किया गया है ताकि इसके संरक्षण को बढ़ावा दिया जा सके। तो हमने ग्राउंड ऑर्किड और टाइगर ऑर्किड के बारे में देखा। आइए नेक्स्ट करंट अफेयर को देख लेते हैं। ये इसकी फ़ोटो भी आप देख लो उधर। नेक्स्ट करंट अफेयर, आत्मनिर्भर भारत और विभिन्न संस्थाओं द्वारा विकसित हालिया में कुछ पोर्टलों के बारे में संबंधित है। भारत सरकार ने घोषणा की कि भारत में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न संगठनों के द्वारा पाँच पोर्टल विकसित किए जा रहे हैं। यह आत्मनिर्भर भारत अभियान को बढ़ावा देने में मदद करेगा। अब वो और कौन-कौन सी संस्थाएँ हैं जो इस पोर्टल को विकसित कर रही हैं? बी एच ई एल ने विद्युत क्षेत्र के नवाचार के लिए पोर्टल को विकसित किया। सी एम एफ टी आई ने विनिर्माण क्षेत्र के लिए, एच एम टी ने मशीनीकरण के लिए, आई सी ए टी और ए आर ए आई ने ऑटोमोटिव सेक्टर के लिए विभिन्न पोर्टलों को लागू किया। आप इसको, आप इसकी फुल फॉर्म को गूगल आदि से सर्च करके देख सकते हैं। इसके उद्देश्य क्या रहने वाले हैं? यह समस्या को हल करने और समाधान चाहने वालों को एक साथ लाने के लिए इन पोर्टलों को लॉन्च किया गया है। पोर्टल शिक्षा, उद्योग अनुसंधान, तकनीकी विनिर्माण और बाजार अनुसंधान में नवाचार को बढ़ावा देगा ताकि मांग को पैदा किया जा सके और आत्मनिर्भर भारत अभियान के लक्ष्यों को भी आसानी से प्राप्त किया जा सके।
अब एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन हम देख लेते हैं as per A S P I R portal. ये पोर्टल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसको I C A T automotive technology के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र के द्वारा तैयार किया गया था। पोर्टल चुनौतियों की मेज़बानी करता है और विस्तृत संसाधन डेटाबेस प्रदान करता है ताकि लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सके। फिगर के माध्यम से भी देख सकते हैं। App innovation challenge digital India की ये पहल है और आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत इसको शुरू किया गया है। तो आइए नेक्स्ट करंट अफेयर्स को देख लेते हैं। नेक्स्ट करंट अफेयर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लगभग इससे हर परीक्षा में एक ना एक सवाल तो पूछा ही जाता है। विशिष्ट भौगोलिक संकेतांक, सॉरी यहाँ पर का छूट गया, विशिष्ट भौगोलिक संकेतक यानी कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। अब सबसे पहले ज्योग्राफिकल इंडिकेशन क्या होते हैं हम इसकी परिभाषा को देख लेते हैं। जीआई टैग अथवा पहचान उस वस्तु अथवा उस उत्पाद को दिया जाता है जो कि विशिष्ट क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करती है, मतलब एक विशिष्ट स्थान पर ही वो पाई जाती है या वह उसका मूल स्थान भी हो सकता है। जीआई टैग कृषि उत्पादों, प्राकृतिक वस्तुओं तथा निर्मित वस्तुओं और उनकी गुणवत्ता विशिष्ट विशिष्ट गुणवत्ता के लिए दिया जाता है। अब अब ये क्वेश्चन बनता है कि ये कितने वर्षों के लिए दिया जाता है, क्या ये लाइफ टाइम होता है? तो नहीं, ये केवल 10 वर्षों के लिए वैध होता है, बाद में इसे दूसरी बार पंजीकृत करवाना पड़ता है। अब जीआई टैग कैसे और किस संस्था के द्वारा दिया जाता है? तो यह वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ के ट्रिप्स समझौते के तहत इसको प्रशासित किया जाता है। भारत में इसकी स्थिति क्या है, आइए यह भी देख लेते हैं। भारत में गुड्स एक्ट 1999 के तहत इसको बनाया गया और 2003 से इसको लागू किया गया। इसका रेगुलेशन वाणिज्य मंत्रालय के उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग के द्वारा किया जाता है। भौगोलिक संकेतक की रजिस्ट्री चेन्नई में स्थित संस्थान के द्वारा होती है। ये आप 2019 में दिए गए कुछ महत्वपूर्ण जीआई टैग की तस्वीर देख सकते हैं। जैसे कि ये आपने न्यूज़ पढ़ी होगी, ये कड़कनाथ मुर्गा है, ये झाबुआ डिस्ट्रिक्ट एमपी में पाया जाता है। अब हम एक लिस्ट देखेंगे कि हाल ही में 2019 और 20 में चर्चा में रहे कुछ महत्वपूर्ण जीआई टैग कौन-कौन से हैं। तो मैंने इसको हाईलाइट कर रखा है, आप चाहें तो पॉज करके पूरी लिस्ट को पढ़ सकते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी ना किसी एग्ज़ाम में किसी ना किसी रूप में पूछ लिया जाएगा। जैसे कि कंदमाल हल्दी, ये एग्रीकल्चर से संबंधित है, उड़ीसा स्टेट की है। रसगुल्ला उड़ीसा फूड आइटम हो गया।
कोडाईकनाल मलाई पोंडू एग्रीकल्चर तमिलनाडु से संबंधित है। कुछ मिजोरम नॉर्थ ईस्ट में भी मिले हैंडीक्राफ्ट से संबंधित, पाउंडम, निगोटेछरे, हेमराम और पलानी पंचामृतम, ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है इस बार के एग्जाम के लिए, तो आप इसको याद रखना। ये फूड स्टफ है, ये भगवान को चढ़ाया जाने वाला प्रसाद है और ये तमिलनाडु ने इसकी रजिस्ट्री प्राप्त करी। ऐसे ही कुछ और इम्पोर्टेंट है, इसको आप पॉज करके देख लो। इसके कुछ फिगर भी मैंने दे रखे हैं, तो आप इसको भी देख लेना। ये करंट अफेयर्स के बाद अब इतिहास के क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। आज हमने बहुत ही महत्वपूर्ण इतिहास का टॉपिक उठाया है जो कि है सातवाहन काल। तो आइए क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। सातवाहन काल की भौतिक संस्कृति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? तो सबसे पहले आपको क्या देखना है कि सत्य पूछा गया है कि असत्य। अब सत्य पूछा गया है तो आइए ऑप्शन को पढ़ लेते हैं। इनके सिक्के स्वर्ण और लेड के बने होते थे। सेकंड, ये लोग दक्कन में कपास का उत्पादन करते थे। दक्कन के बड़े हिस्से में व्यापारिक अर्थव्यवस्था का विकास हुआ था। वासिष्ठी पुत्र पुलवायन ने शक शासक रुद्रदामन प्रथम को दो बार पराजित किया। चलिए एक एक ऑप्शन के साथ चलते हैं। इनके सिक्के स्वर्ण और लेड के होते थे। नहीं, ये गलत है क्योंकि इनके स्वर्ण का यूज होता था लेकिन धातु के रूप में होता था। ठीक है, सिक्के तो इनके पोटीन के या कई और प्रकार की धातुओं के बनते थे। तो ये ऑप्शन अपना गलत हो गया। अब फर्स्ट जैसे गलत हो गया तो अपन सी को काट सकते हैं और डी को काट सकते हैं। अब बचा अपना ए और बी ऑप्शन। चलिए सेकंड ऑप्शन को देखते हैं। दक्कन में कपास का उत्पादन करते थे, बिल्कुल सही बात है। दक्कन का क्षेत्र इनके क्षेत्राधिकार में आता था और ये कपास की खेती कपास की खेती करते थे। तो ये सेकंड सही है। अब सेकंड सही है तो अपना आंसर तो डायरेक्ट मिल गया क्योंकि बाकी में तो सेकंड है नहीं। लेकिन अपन थर्ड को भी देख लेते हैं। थर्ड ऑप्शन कहता है कि ये व्यापारिक अर्थव्यवस्था का विकास हुआ दक्कन के क्षेत्र में। अभी अपन ने ऊपर एक क्वेश्चन पढ़ा था, एक पॉइंट ये कि दक्कन में कपास का उत्पादन करते थे। अब कपास की खेती होती थी तो ये कृषि करते थे। अब कृषि से क्या होगा, कृषि से कृषि अर्थव्यवस्था का जन्म होगा, ना कि व्यापारिक गतिविधियों का। तो ये थर्ड क्वेश्चन अपन काट सकते हैं। ठीक है, और फोर्थ, वासिष्ठी पुलवाइनी ने रुद्रदामन को पराजित किया। नहीं, ये गलत है क्योंकि रुद्रदामन जो थे, रुद्रदामन ने वशिष्ठी पुत्र को दो बार पराजित किया था। तो आइए इसकी एक्सप्लेनेशन को भी देख लेते हैं। सातवाहनों ने स्वर्ण का प्रयोग बहुमूल्य धातु के रूप में किया था। उन्होंने कुषाणों की तरह सोने के सिक्के नहीं चलाए। तो इसका मतलब ये क्वेश्चन क्या निकल के आता है कि सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के किन्होंने चलाए, तो कुषाणों ने। अगर किसी और एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आप ये लगा देंगे।
तो इन्होंने किस प्रकार के सिक्के चलाए? तो इन्होंने पोटीन के सिक्के चलाए, तांबे के सिक्के चलाए, कांसे के चलाए और लेड के चलाए। अब ये चार प्रकार के सिक्के किसी भी एग्जाम में कहीं भी पॉइंट दे सकता है, तो आप याद रखना। और इन्होंने इन्हीं की मुद्राएं भी चलाई। अब नेक्स्ट, सातवाहन शासक कपास का उत्पादन करते थे और इनके ही काल में आंध्र प्रदेश वाला जो रीजन था वो कपास के उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध था। दक्कन के बड़े हिस्से में परम उन्नत ग्रामीण अर्थव्यवस्था विकसित हुई। तो ग्रामीण अर्थव्यवस्था विकसित हुई थी कपास की खेती की वजह से, ना कि व्यापारिक अर्थव्यवस्था। ठीक है, चलिए फोर्थ पॉइंट देख लेते हैं। रुद्र जो शक शासक थे रुद्रदामन, इन्होंने इस पुल वशिष्ठी पुत्र को दो बार पराजित किया, लेकिन इन्होंने इसका नाश नहीं किया। क्यों? क्योंकि इनके आपस में कुछ वैवाहिक संबंध थे। तो अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रुद्रदामन कौन से, किसका शासक था? तो अपन बता देंगे कि शक का शासक था। ठीक है, तो अब इसके माध्यम से अपन ने कई क्वेश्चन देख लिए। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन या मैप को देख लेते हैं। अब ये समकालीन इंडिया का मैप है उस समय के हिसाब से, तो यहाँ देख लेंगे कि सातवाहनों का अंपायर ये रहा यहाँ पर। ठीक है, अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में शकों की और प्रतिष्ठा और सातवाहनों की राजधानी को बताना और बाकी पांड्यन किंगडम, चोल किंगडम, कलिंग और कुषाणों की राजधानी भी बताना। अब ये कुषाण एम्पायर देखो कितने बड़े क्षेत्र में फैला हुआ था। ठीक है, और इन्होंने ही सबसे ज़्यादा स्वर्ण सिक्के चलाए, जैसा कि अपन ने पिछली स्लाइड में देखा। तो आइए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सातवाहन साम्राज्य के सामाजिक संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फिर वही कहानी, अपन को सबसे पहले क्या देखना है, सत्य है कि असत्य। तो अपन को सत्य देखना है। आइए ऑप्शंस को पढ़ लेते हैं। इस काल में सर्वप्रथम भूमि अनुदान की, भूमि अनुदान के रूप में दी जाने लगी। तो अब आपको क्या लगता है? बिल्कुल सही है, भूमि अनुदान के रूप में दी जाने लगी। अब भूमि अनुदान क्या होता है मैं आपको बता दूं। भूमि का टुकड़ा छोटा सा, अब जैसे अपन इसको एक फिगर के माध्यम से समझ लेते हैं। ये समझो एक साम्राज्य और यहाँ पर केंद्रीय सत्ता है, ठीक है, ये केंद्रीय सत्ता है। अब इसके अंडर में तो ये पूरा क्षेत्र आता है, लेकिन अब यहाँ कैसे डायरेक्ट संचालन कर पाएगा? तो ये क्या करता था, कुछ भूमि अपनी दान में दे देता था ताकि भूमि का, भूमि को उपजाऊ भी बनाया जा सके और आर्थिक गतिविधियां भी उस क्षेत्र में फैल सकें। ठीक है, तो अब भूमि अनुदान किसको किसको दिया जाता था इस काल में? ब्राह्मणों को दे सकते थे, ठीक है, या कोई मंत्री को भी दी जा सकती थी। अब मंत्री को जब दे, जब भूमि दी गई तो ये सामंती व्यवस्था को इन्होंने कहीं ना कहीं जन्म दे दिया, क्योंकि भूमि के टुकड़े में सामान मंत्रियों को हर प्रकार के अधिकार दिए गए, चाहे वह राजस्व का अधिकार हो, सैनिक अधिकार हो या प्रशासन का अधिकार हो। तो इससे सामंती व्यवस्था को जन्म मिलता है। तो फर्स्ट ऑप्शन तो करेक्ट हो गया। फर्स्ट जब करेक्ट हो गया तो ये ऑप्शन अपन काट सकते हैं। अब सेकंड ऑप्शन की तरफ चलते हैं। सातवाहनों में मातृसत्तात्मक समाज का आभास मिलता है। अब ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब अपन देखेंगे, जब भी अपन सातवाहन साम्राज्य के बारे में पढ़ते हैं तो अपन ने सुना होगा कि गौतमी पुत्र सातकर्णी, वशिष्ठी पुत्र पुलमावी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हमें ये देखने पर लगता है कि अरे माता का नाम तो आगे जुड़ा हुआ है तो हो सकता है ये मातृसत्तात्मक समाज हो, लेकिन अगर इसका बारीकी से अध्ययन करें तो हमें पता चलता है कि केवल नाम के स्तर पर ही मात, माता या पुत्री का उपयोग होता था, लेकिन वास्तविक रूप में सत्ता किसको मिलती थी? सत्ता तो मिलती थी पुत्र को। तो कैसा समाज हुआ? पितृसत्तात्मक हम कह सकते हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन अपना क्या हो गया? गलत हो गया। अब सेकंड गलत हो गया तो अपना ये वाला ऑप्शन भी अपन काट सकते हैं। अब फर्स्ट तो अपने मन से सही हो गया, अब अपन तीसरा भी देख लेते हैं। वणिक लोग अपने अपने नगर का नाम अपने नाम से जोड़ने लगे, ठीक है, इसमें कोई कमी दिख नहीं रही है तो अपन इसको सही ही मान लेंगे, क्योंकि प्राइड का विषय हो जाएगा अगर अपने नाम के आगे नगर का नाम रख लिया कि जैसे आज भी अपन देख सकते हैं कि जैसे कई बड़े-बड़े शहर होते हैं कि राहत इंदौरी, वैसे ही करके ये, ये भी अपने अपने नगर का नाम रखने लग गए। तो आइए इसकी एक्सप्लेनेशन को देख लेते हैं। तो सातवाहनों ने सर्वप्रथम, ये आप याद रखना, सर्वप्रथम ब्राह्मणों को भूमि अनुदान के रूप में देने की प्रथा चलाई। अब किसी एग्जाम में अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि सर्वप्रथम भूमि अनुदान की व्यवस्था किसने चलाई, तो सातवाहनों ने चलाई। और उन्होंने किसको दिए? ब्राह्मणों को दिए और बौद्ध भिक्षुओं को भी करमुक्त गांव दान में दिए, ठीक है, सीधे सीधे गांव पूरे पूरे दे दिए और उनसे कर भी नहीं लिया जा सकता, लिया जाता था। उनसे बोला जाता था कि आप यहाँ की अर्थव्यवस्था को संभालिए। तो बौद्ध धर्म का भी प्रभाव सातवाहन साम्राज्य में दिखता है। सातवाहनों में हमें मातृसत्तात्मक समाज का आभास तो होता है, लेकिन केवल राजाओं के नाम के आगे ही। परंतु वास्तव में देखें तो राजकुल पितृसत्तात्मक था, क्योंकि राज्य सिंहासन पर उत्तराधिकारी पुत्र ही होता था, जैसा अपन ने डिस्कस किया था। इस काल में शिल्प और वाणिज्य के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा प्रगति हुई और इसी के प्रभाव में अब लोग अपने नाम के आगे अपने नगरों का नाम भी जोड़ने लग गए।
तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को भी डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सातवाहन काल के प्रशासनिक तंत्र के संदर्भ में है। तो फिर वही अपन को सबसे पहले देखना क्या है, सत्य पूछा गया है कि असत्य। तो यहाँ पे सत्य पूछा गया है। तो आइए ऑप्शन को देखते हैं। गोलमिक ग्राम का प्रधान कहलाता था, सही है, बिल्कुल सही बात है। गोलमिक जो था वो ग्राम का प्रधान ही कहलाता था सातवाहन काल में। नेक्स्ट, इस काल में प्रशासनिक इकाइयाँ मौर्य साम्राज्य के समान ही थी। अब सपोज करो अपन को ये नहीं पता, तो अपन ये देखेंगे कि सातवाहन जो थे और मौर्य थे, इनका लगभग कार्यकाल मौर्यों के बाद ही आता है सातवाहनों का। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ व्यवस्था तो इन्होंने मौर्यों की अपनाई ही होगी, क्योंकि मौर्य प्रशासन साउथ में भी फैला था, काफ़ी बड़े स्तर में फैला था, तो दक्कन वाले क्षेत्र में भी मौर्यों का प्रभाव था। तो ये सेकंड ऑप्शन भी अपना सही हो जाएगा। अब फर्स्ट और ऑप्शन के हिसाब, फर्स्ट और सेकंड के हिसाब से देखें तो अपन कितने एलिमिनेट कर सकते हैं, अपन करते हैं। इसमें सेकंड नहीं है तो ये गलत हो गया, इसमें फर्स्ट नहीं है तो ये गलत हो गया, इसमें भी फर्स्ट नहीं है तो ये गलत हो गया। अब अपन को बाकी पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं है। अपना ऑप्शन कौन सा हो गया, डी। ठीक है, तो थर्ड भी, लेकिन अपन इसको देख लेते हैं। इस काल के प्रशासन में सैनिक और सामंतवादी प्रचलन के लक्षण हमें दिखाई देते हैं। सामंतवादी प्रक्रिया मैंने आपको पहले बता ही दी कि राजा अपनी केंद्रीय सत्ता में बैठकर दूर दराज के इलाकों में व्यवस्था बनाए रखने के लिए अपने मंत्रियों को दान में भूमि देते थे। उसी के चलते कहीं ना कहीं सामंतवादी प्रक्रिया का आरंभ होता है, क्योंकि वह उस क्षेत्र में राजस्व, सैनिक, प्रशासनिक सभी अधिकार ग्रहण कर लेता था। बदले में राजा को क्या देता था, ये भी आप याद रखना, बदले में सेना देता था जरूरत पड़ने पर। ठीक है, तो ऑप्शन तीनों सही हो गए। आइए इसका एक्सप्लेनेशन भी देख लेते हैं। सातवाहन साम्राज्य में प्रशासनिक इकाइयाँ कैसी थीं? मौर्यों के समान, जैसे अपन ने डिस्कस किया कार्यकाल के बारे में भी। इनके समय में जिले के लिए एक शब्द प्रयुक्त होता था, आहर शब्द। ये अपन अलग से याद रखें क्योंकि किसी और एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। ठीक है, जो अशोक के समय में प्रयुक्त होता था और अशोक एक मौर्य राजा था। उनके अधिकारी मौर्य काल की तरह आमात्य और महामात्य कहलाते थे। इनके अधिकारी भी सातवाहनों के भी आमात्य या महामात्य कहलाते थे। नेक्स्ट, सातवाहनों के प्रशासन में कुछ विशेष सैनिक और सामंतवादी लक्षण दिखाई देते हैं। ये अपन ने, मैंने अभी डिस्कस करवा दिया पिछली स्लाइड में। अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। सेनापति को प्रांत का प्रशासनाध्यक्ष या गवर्नर बनाया जाता था ताकि दक्कन के जो जनजातीय लोगों के लोगों को प्रशासनिक नियंत्रण में रखा जा सके। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट, किसी भी एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है। हो सकता है कि नेक्स्ट आने वाले IAS के एग्ज़ाम में ही पूछ लिया जाए, तो आप इसको याद रखना, या किसी भी एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है। गोलमिक जो कि ग्राम का प्रधान कहलाता था, इसे ग्रामीण क्षेत्रों के प्रशासन का काम सौंपा जाता था। वास्तव में ये फिर करता क्या था, एक सैनिक टुकड़ी भी रख लेता था और जिसमें कौन को क्या हो सकता था, नौ रथ होते थे, नौ हाथी होते थे, पच्चीस घोड़े हुआ करते थे और पैंतालीस सैनिक के आसपास होते थे। ये संख्या निश्चित नहीं है, ऊपर नीचे भी हो सकती है और इसका उद्देश्य यही होता था कि शांति को बनाया रखा जा सके। तो अब देखिए, हमने सातवाहन साम्राज्य को डिस्कस करते हुए हमने कम से कम चालीस से पचास क्वेश्चनों को डिस्कस कर लिया। तो अब किसी भी एग्ज़ाम में अगर क्वेश्चन आता है तो आप इसको आसानी से कर सकते हैं।